हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। तो बच्चों, आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे कक्षा नौ के एनसीईआरटी गणित प्रश्नावली आपका होगा 9.3 क्वेश्चन नंबर फाइव। बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बड़ा आसान क्वेश्चन है, बड़ा मज़ेदार है, सिर्फ थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा बच्चों, क्या कह रहा है स्क्रीन पे देखो, हिंदी इंग्लिश में दोनों लैंग्वेज में बताऊंगा। हिंदी में आपको दिख रहा क्वेश्चन स्क्रीन पर देख लीजिए, इंग्लिश में मैं पढ़ देता हूँ। कह रहा कि D E and F are respectively the mid point of the side B C, C A and A B of triangle A B C. यानी इनका कहने का ये मतलब है कि डी ई एंड एफ ये रिस्पेक्टिवली मिड पॉइंट हैं। कौन कौन? डी यहाँ पे दिख रहा है ना, ई और एफ, ये रिस्पेक्टिवली क्या है? मिड पॉइंट है, मतलब क्रमशः क्या है? मध्य बिंदु है किसके? त्रिभुज एबीसी के। आगे कहता है B C A B and sorry C A and A B of A B C, इतना हो गया, मैंने बता दिया, और इसमें कुछ है ही नहीं। कह रहा कि सो that, अब दिखाना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है? ट्राइंग, वो पैरेललोग्राम जो है, आ, कौन सा, B D E F parallelogram है, ये सिद्ध करना है, यानी समांतर चतुर्भुज है, सिद्ध करना है। क्या? बी डी ई एफ, यानी बी डी ई एफ, यानी ये जो हमें हाथ रखा हूं इसको पूरे को क्या करना है, इसको पैरेललोग्राम सिद्ध करना है। ठीक है, बहुत आसान है। हिंदी में क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, आप देख लीजिए। सबसे पहले हम लिखेंगे जो भी इसमें हमें दिया है। <clears throat> आप यहाँ पे लिखिए हल, ठीक है, हल लिख लेंगे ना सभी, लाइट चली गई इसलिए थोड़ा कम है। तो हल में आप देखिए बाबू, ध्यान से देखिए, यहाँ पर एफ ई जो है वो पैरेलल है बी सी के, बताओ है कि नहीं? एफ ई यानी ये एफ ई यानी ये जो लाइन है वो भैया बी सी के पैरेलल है कि नहीं? पैरेलल का मतलब क्या होता है? ऐसे ऐसे दोनों बराबर बराबर जाए, जैसे रेल की पटरी होती ना, समझ रहे हो? तो एफ ई क्या है बेटा? बी सी के पैरेलल है, इतना तुम लिख सकते हो। अगर एफ ई बी सी के पैरेलल है तो बेटा इसको हम लिख सकते हैं कि F E equal one upon two यानी हाफ बी सी। ये हो सकता है, बताओ ये हो सकता है कि नहीं? भाई सिंपल सी बात है, ये हो सकता है। कैसे हो सकता है? By mid point theorem. अगर जिनको मिड पॉइंट थ्योरम नहीं पता है वो कमेंट करके बताएंगे, उन्हें बताया जाएगा, ये बताया गया है। लिख लीजिए by mid point theorem, थ्योरम, ठीक है, मध्य बिंदु की जो प्रमेय है उसके अकॉर्डिंग ये ऐसा हो सकता है। भाई सीधी सी बात है, वैसे भी अगर आप ध्यान दीजिए तो ये ई एफ बी सी का आधा नहीं दिख रही है, दिख रही है ना। वैसे भी बी सी देखो इतनी बड़ी लाइन है और ई एफ छोटी है, लेकिन इसे जो मध्य बिंदु की, ओ सॉरी मिड पॉइंट की थ्योरम है उसमें डीपली डिस्क्राइब किया गया है। ये हो गया पहला जो हमें इसमें था मिला। आगे देखिए, अब बी डी, इसी प्रकार बी डी लिखिए, B D equal half B C, half B C. ये तो सिंपल सा है, इसमें कोई थ्योरम नहीं लगाना है। देखिए बी सी एक पूरा पूरा रेखा है और डी अगर इसका मध्य बिंदु है तो भैया सिंपल सी बात है, जो बिंदु डी है वो बी सी को दो भाग में बांटेगा। अगर इसको दो भाग में बांट रहा है तो B D equal half B C होगा। सीधी सी बात है, इतना आप लोग जानते हो, इसमें कुछ जानना है नहीं। अब नीचे लिखो, एफ ई समांतर है बी डी के, एफ ई जो है वो बी डी के भी समांतर है, तो लिखो फटाफट, इतना हो गया। आगे लिखो, एफ ई समांतर है बी डी के। फिर अभी तक हम क्या कर रहे थे, एफ ई समांतर बी सी कर रहे थे, एफ ई समांतर, ये मैंने बी सी पूरा पूरा कर लिया। अब एफ ई समांतर है बी डी के, तो अगर एफ ई बी डी के समांतर है बेटा तो इसमें भी मिड पॉइंट थ्योरम लगेगा, तो एफ ई इक्वल हो जाएगा क्या, B D. F E equal क्या हो जाएगा, बी डी। लिखिए, आमने सामने की भुजाएं बराबर व समांतर हैं। लिखिए, आमने सामने की भुजाएं, आमने सामने की भुजाएं बराबर व समांतर हैं, ठीक है, बराबर व समांतर हैं। ये लिखते जाइए आप लोग, नहीं समझ में आएगा बिल्कुल बता देना, टेंशन मत लेना एक पैसे का भी, ठीक है। आगे बढ़ें, चलो अब लिखिए, नीचे लिखिए, इफ लिए, इफ लिए बी डी और कौन, B D E F, E F एक समांतर चतुर्भुज है। क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। ये प्रूव्ड हो गया, ये पहला पार्ट हो गया। कुछ नहीं करना था, कितना सिंपल सा था भैया, अगर थोड़ा सा भी आपने समझा तो समझ में आ गया होगा। इसमें दिया गया था कि एक त्रिभुज एबीसी दिया गया है जिनकी ए बी का मध्य बिंदु ई है, ए सी का मध्य बिंदु एफ है और बी सी का मध्य बिंदु डी है। तो कह रहा था दिखाइए कि जो ये है आपका बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज है, ये सिद्ध करना था। तो दो कंडीशन मिल गई आपको, कौन कौन सी? पहला देखो भाई, एफ ई समांतर था बी सी के, और अगर एफ ई बी सी के समांतर है तो F E equal half B C हो जाएगा मिड पॉइंट थ्योरम से। अब मिड पॉइंट थ्योरम नहीं पता तो कमेंट करके बताना, वो भी बता दिया जाएगा। हाँ, और इसी तरह से बी डी, बी डी ये हाफ बी सी के बराबर होगा, इसमें तो कोई थ्योरम लगाना ही नहीं है क्योंकि बी सी एक भुजा है और डी उसका मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु जो होता है हमेशा भुजा को दो बराबर भाग में बांटता है, इसलिए हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब आगे देखिए, यह देखिए, समझिए, एफ ई ये समांतर है बी डी के, एफ ई बी डी के समांतर है, तो एफ ई बराबर बी डी हो जाएगा। बहुत भाई सिंपल सी बात है, एफ ई बराबर क्या हो जाएगा, बी डी हो जाएगा। आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, बराबर व समांतर होती हैं, सीधी सी बात है। हो गया, पहला हो गया। अगला पार्ट इसका देखिए, सेकंड पार्ट देखिए, प्रश्नावली आपका 9.3 क्वेश्चन नंबर पांचवा का सेकंड पार्ट। कुछ चीज़ें पहले से लिख दी गई हैं जिससे आपका क्वेश्चन आराम से और जल्दी से हो जाए, ठीक है। ये फिगर बना है, अभी इसका जस्ट पहला पार्ट आपने देखा। आइए देखिए क्या कहता है क्वेश्चन, जो भी है आपके सामने स्क्रीन पर है, आप इसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं। कह रहा था कि डी ई और एफ क्रमशः त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं डी सी, सी ए और ए बी के मध्य बिंदु हैं, तो दर्शाइए, क्या दर्शाना है कि area of D E F, यानी जो त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल है, ये डी ई एफ, ये एक बटा चार ए बी सी के बराबर है, ठीक है। पहला पार्ट तो हमने ऐसे कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बच्चों ये हम इसको ई को इधर लिखेंगे, एफ को इधर लिखेंगे। आप किसी को किसी तरफ लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप इसे चाहे तो ई एफ बोलो या एफ ई बोलो, ई एफ और एफ ई में कोई अंतर नहीं है, लेकिन जो हम लिख रहे हैं इधर साइड में वो हमारा उल्टा हो जाएगा थोड़ा सा। तो आप लोग शुरू से ही अगर ऐसे लिखेंगे तो ठीक है, नहीं तो एक ही जैसे लिखना, बाद में अदली बदली नहीं करना, ठीक है। पहले पार्ट में इनका नाम का कोई ज़्यादा मतलब नहीं था, इसलिए पहले पार्ट में हमने कुछ नहीं किया, लेकिन अब सेकंड पार्ट से इनका मतलब है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। देखिए बच्चों, यहाँ पर जैसे अभी हमने सिद्ध किया कि त्रिभुज कौन सा, B D E F, B D E F एक क्या है, क्या है, समांतर चतुर्भुज है ना। उसी तरह से इसमें D C E F, D C E F और D E A F, D E A F और ये दूसरा वाला B D E F, B D E F, ये भी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज हैं। तो बच्चों अगर ये समांतर चतुर्भुज हैं तो यहाँ पे ध्यान देना, जो डी ई एफ होगा यानी area of D E F, ये इसका एरिया जो है वो डी सी एफ के बराबर होगा। किसके, डी सी एफ के बराबर होगा, नहीं डी सी ई के बराबर होगा। देखो डी सी ई, इधर ई है ना, तो यहाँ पर आप लिखोगे बेटा ई, ठीक है। देखो कैसे भाई, सिंपल सी बात है, आप जरा एक मिनट के लिए सोचो, ये डी सी ई एफ क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। तो बेटा अगर डी ई इसका एक विकर्ण है तो इस चतुर्भुज को दो बराबर भागों में बांटेगा ना, दो बराबर भागों में बांटेगा ना, तो वही तो मैंने लिखा और कुछ थोड़ी किया है। यहाँ पे देखो लिखा भी है, क्योंकि समांतर चतुर्भुज डी सी ई एफ को विकर्ण डी एफ दो बराबर भागों में बांट रहा है, लेकिन यहाँ पर विकर्ण डी एफ नहीं बल्कि डी ई है। क्या है, डी ई है, ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं। Okay, D C E F, okay. आगे देखिए उसी तरह से अगला डी ई एफ जो होगा वो ए ई एफ के बराबर होगा। डी ई एफ वो ए ई एफ के बराबर होगा। बराबर क्यों होगा, क्योंकि इसका जो विकर्ण ई एफ है, क्या है, विकर्ण ई एफ या एफ ई कुछ भी बोल सकते हो, इसे दो बराबर भागों में बांट रहा है, तो ये इतना हो गया, इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं। अब नीचे आओ, नीचे आओ भाई, एक चीज इसमें और हो सकता है, जो डी ई एफ है बेटा वो बी डी एफ के बराबर होगा। किसके, बी डी एफ के भी बराबर होगा। भाई सीधी सी बात है, देखो बी यहाँ पे क्या था, डी ई एफ ना, डी ई एफ ये, ये बी डी एफ के भी बराबर होगा। क्यों बराबर होगा, जब बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज होगा, फिर से देखना, बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज होगा तो विकर्ण डी एफ इस समांतर चतुर्भुज को दो बराबर भागों में काटेगा ना, तो वही चीज तो यहाँ लिखा है, ठीक है, समझ गए ना, इसको लिख लिया। अब इसे आप मान सकते हो ये ए हो गया इक्वेशन नंबर, ये बी हो गया, ये इक्वेशन नंबर सी हो गया, कुछ भी आप मान सकते हो इस तरह से, ठीक है, समझ गए ना। अब नीचे आप लिखिए त्रिभुज, यहाँ पे लिखिए त्रिभुज ए बी सी बराबर, भाई सीधी सी बात है, फटाफट लिखते चलो, area of A E F, सबको जोड़ेंगे, इसमें चार बन रहा है ना अलग अलग, भाई चार अलग अलग त्रिभुज बन रहा है पूरे चतुर्भुज को मिला करके, तो सबको जोड़ देंगे। देखो ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा बन रहा है ना, चाहे नंबरिंग कर लो, एक दो तीन चार, बोलो चार बन रहा है ना, तो किसी को कोई भी नंबर दे सकते हो, एक दो तीन चार, चारों को जोड़ देंगे तो एक बड़ा वाले का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो लिख लीजिए area of A E F, A E F मैंने सबसे ऊपर वाला लिख दिया, plus area of B D F, B D F और प्लस ध्यान देना, लिखते चलना, plus D E F, D E F दूसरा नंबर है ये, डी ई एफ और प्लस अगला डी सी ई, क्या D C E, D C E तीसरा नंबर है। ये देखो चारों हो गए, हो गए ना बेटा। अब यहाँ पे ध्यान देना, तुम ध्यान देना, ए ई एफ को हम लिख सकते हैं डी ई एफ, हाँ, और ऐसा क्यों लिख सकते हैं? आप कहोगे ए ई एफ को आप डी ई एफ क्यों लिख सकते हो बेटा? इक्वेशन नंबर दो सेकंड से या बी से। देखो बी वाले में क्या था, A E F D E F के बराबर था ना, तो हमने ए ई एफ की जगह पे डी ई एफ रख दिया, ठीक, okay. Plus B D F, देखो ध्यान देना, बी डी एफ यहाँ कहीं कुछ है, ए वाले में देखो, बी वाले में देखो, सी वाले में देखो, है ना, ये भी डी ई एफ के बराबर है, तो हम इसकी जगह पे लिख देंगे डी ई एफ, क्योंकि हमें इसी रूप में सिद्ध करना है, इसलिए हम हर जगह वही बनाएंगे। ये पहले से डी ई एफ है, इसको एफ ए लिख देंगे। डी सी ई, देखो पहले ए वाले से, इक्वेशन नंबर ए से, इसको भी हम लिख सकते हैं डी ई एफ। भैया इस तरह से अगर आप ध्यान दीजिए तो हर जगह सिर्फ डी ई एफ आपको दिख रहा है, दिख रहा है ना, दिख रहा ना बाबुआ, हाँ। तो हम इसे लिख सकते हैं triangle A B C equal, ये सब जुड़ जाएगा तो चार हो जाएगा डी ई एफ, बोलो हो जाएगा ना, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। ये लिखा है ए बी सी, ठीक है, area of A B C चार डी ई एफ। देखो बेटा इनको उधर लेकर के हल कर लो, इनको इधर लेकर के हल कर लो, जो सिद्ध करना था वो आपका आ चुका है, आ चुका है कि नहीं? क्या लाना था, डी ई एफ निकालना था ना, लिखिए area of D E F equal एक बटा चार ए बी सी, यही तो सिद्ध करना था ना भाई। चाहे तो मैंने एरिया ऑफ लिख दिया है, वैसे भी लिख दो, मतलब तो वही हुआ ना। आप यहाँ लिख दो प्रूव्ड, क्या लिखोगे, प्रूव्ड, अतः सिद्ध हुआ, इति सिद्धम। समझ में आया? कोई दिक्कत है तो बता दीजिए, बिल्कुल निसंकोच आप कमेंट करिए, लेकिन कोशिश करते रहिए बेटा, बिल्कुल कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करते रहिए। आगे बढ़ें, चलिए जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, आपका ये भी पार्ट हो चुका है, डन। अगला आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी करिए फटाफट, नेक्स्ट पार्ट जल्दी आ रहा है। अगला देखिए, इसका अगला पार्ट भी स्क्रीन पे आ चुका है, तुरंत फटाफट देख लीजिए क्या कहता है। देखो बेटा बहुत आसान है, इसमें तीन पार्ट था, लास्ट पार्ट है ये। कह रहा है कि area of B D E F, यानी बी डी ई एफ, यानी ये जो समांतर चतुर्भुज है आपका, इसमें नंबरिंग मैंने किया था, इसका काम नहीं है, मिटा देता हूँ। यानी कहने का इनका ये मतलब है बी डी ई एफ, यानी एक प्रकार से बोलें तो ट्रायंगल एक और दो, जहां मैंने एक और दो लिखा है, इन दोनों एरिया को मिला करके, मैंने नंबर लिखा ना एक और दो, इन दोनों एरिया को मिला करके जो एक समांतर चतुर्भुज बन रहा है उसका जो एरिया है, कह रहा कि एक बटा दो ए बी सी के बराबर होगा, यानी पूरे बड़े वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल के आधा के बराबर होगा।
एक और दो, इन दोनों त्रिभुजों का जो एरिया है वो मिला करके। चलिए सिद्ध करते हैं, आइए देखते हैं। लिखिए बी डी ई एफ, देखो बेटा ध्यान से लिखो, बी डी ई एफ, इसमें क्या है, इसको हम लिख सकते हैं बी डी ई एफ, ये दो पार्ट में बटा है। लिखो त्रिभुज डी ई एफ, लिखो लिखो डी ई एफ धन, ध्यान देना, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, डी ई एफ, ये मैंने डी लिखा है, ठीक है, डी फॉर डॉग, यानी डी ई एफ और ये बी डी एफ, इन दोनों को जोड़ के बनाया जा सकता है। लिखो बी डी एफ, ये बराबर है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। हम यहां पर ऐसा कर सकते हैं, ट्रायंगल डी ई एफ धन, इसको भी हम डी ई एफ लिख सकते हैं। तुम कहोगे इसको क्या डी ई एफ लिख सकते हो, लिख सकते हैं बेटा, लिख सकते हैं, क्योंकि अभी पीछे एक समीकरण बना था, अगर आपने देखा होगा पहले पार्ट जब हम कर रहे थे दूसरे पार्ट में क्या बना था कि डी ई एफ वो बी डी एफ के बराबर है, है ना बराबर, यानी डी ई एफ जो है वो बी डी एफ के बराबर है। यहाँ पे जो भी रूल लगा था पीछे देखे थे ना, तो उसके अकॉर्डिंग हम इसको ऐसा कर सकते हैं, यानी इसको हम फाइनल में ऐसा लिख सकते हैं two D E F, two D E F लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। इसे ऐसे भी लिख सकते हो या फिर इसमें बीच में त्रिभुज का चिन्ह भी लगा लो, हाँ त्रिभुज का चिन्ह भी लगा लो, तब भी कोई गड़बड़ नहीं है, ठीक है, डन। अब देखो बेटा, आप धीरे धीरे से समझो, जो डी ई एफ है यानी एरिया ऑफ डी ई एफ, इसको अगर अभी आपने पढ़ा होगा, अभी अभी जस्ट कुछ चंद मिनटों पहले हमने क्या सिद्ध किया था, एक बटा चार एरिया ऑफ ए बी सी सिद्ध किया था ना। तो देखो बाबू, इसको हम लिख सकते हैं टू, इसको ऐसे रहने दो, इसको लिख सकते हैं एक बटा चार और area of A B C, A B C, इसको अभी अभी सिद्ध किया था ना। अरे भाई पहला इसका जो फर्स्ट वाला पार्ट सिद्ध करना था, स्क्रीन पे देखो, स्क्रीन पे देखो क्या था पहला पार्ट इस क्वेश्चन, सॉरी दूसरा पार्ट इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट यही तो था, D E F equal one upon four A B C सिद्ध करना था, अभी मैंने सिद्ध किया था। तो क्या किया मैंने, डी ई एफ की जगह पे इतना रख दिया, बहुत अच्छा। दो से इसको काट दो, दो बचा, इसको उतार लो, B D E F equal half triangle of A B C, यही तो सिद्ध करना था मुझे लग रहा है, हाँ यही तो सिद्ध करना था ना बेटा। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हुआ, ठीक है, डन। कोई इसमें अगर डाउट तो बता दो, एनी डाउट नहीं ना। इस तरह से आपका पांचवा क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हुआ। ये था आपका एक्सरसाइज 9.3। तो बेटा आज का ये सेशन यहीं पे एंड करते हैं। छठा क्वेश्चन आप देखेंगे अगली क्लास में, ठीक है। याद रहे, चलते चलते बता दें, अगर आप इंटरनेट लगवाना चाहते हैं ब्रॉडबैंड, आप आपके घर में परिवार में कोई बिजनेस पर्पज से, तो एयरटेल ब्रॉडबैंड बिल्कुल ना लगवाएं। आज के दिन में मैं परेशान हूँ, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। बहुत कोई सुनवाई नहीं होता, कोई शिकायत करो, करते रहो, दिन भर करते रहो, चार चार दिन आठ आठ दिन आपका इंटरनेट बंद रहेगा। जरा सोचिए अगर आप बारह हज़ार रुपये का रिचार्ज करवा रहे हैं, अगर चार दिन आपका इंटरनेट नहीं चल रहा है तो कितनी टेंशन होती है ना। लेकिन ये लोग कुछ नहीं सुनते हैं, अपने मन के हैं। तो हमने सोचा चलो ठीक है, हम भी लोगों को जागरूक करेंगे, भाई क्यों लोग फंसे, मैं फंसा हूँ तो फंसा हूँ, ठीक है। Thank you.